आइए जानते हैं वो छह सबक जो हमें dussehra festival से लेनी चाहिए। जब भी भारत के सबसे पसंदीदा उत्सव के बारे में बात की जाती है तो dussehra का नाम ज़रूर आता है। dussehra अपने आप में एक ऐसा त्यौहार है जो बुराई पर अच्छाई की, अधर्म पर धर्म की और झूठ पर सच्चाई की जीत को दर्शाता है। इस त्यौहार को विजयदशमी या दुर्गोत्सव के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये दिन महिषासुर पर देवी दुर्गा की जीत की भी याद दिलाता है। dussehra शब्द संस्कृत से लिया गया है, जिसका अर्थ है दस को हटाना, यानी अपने नेगेटिव पॉइंट्स को हटाना। हाय, मैं हूं DrAshitJalui, आपका डेस्टिनी डॉक्टर। गए 30 वर्षों से मैंने हजारों लोगों को मेरी ZPR technology द्वारा 10x grow करने में मदद की है। आओ जानते हैं वो छह सबक जो हमें dussehra के त्योहार से सीखने चाहिए। पहला, बुराई चाहे कितनी भी शक्तिशाली क्यों ना हो, अंत में जीत हमेशा अच्छाई की होती है। राम और ravan का युद्ध इसका जीता जागता सबूत है। दूसरा, dussehra का दिन ravan, मेघनाथ और कुंभकर्ण जैसे राक्षसों के अंत का भी प्रतीक है, जो इस बात को दर्शाते हैं कि क्रोध, वासना, अभिमान, लालच, अन्याय, क्रूरता और अहंकार हमारा नाश कर सकते हैं। तीसरा सबक, जब तुम सच की तरफ हो तो विश्वास करो, जीत तुम्हारी ही होगी। न्याय में देरी हो सकती है, लेकिन तुम कभी असफल नहीं हो सकते। राम धर्म के मार्ग पर चले और उनकी जीत हुई। चौथा सबक, एक दोष जो ravan की हार का कारण बना वो था उसका अहंकार। सबसे बुद्धिमान और विद्वान व्यक्ति होने के बावजूद उसका अहंकार उसे ले डूबा। इसीलिए कभी भी अपने अहंकार को अपनी हार का कारण न बनने दे, विनम्र बने, हमेशा सबके साथ पोलाइटली बात करें। पांचवा सबक, कभी भी अपने राज किसी के साथ शेयर न करे, फिर वो कोई भी कितना भी करीबी क्यों ना हो। ravan की मृत्यु कैसी होगी ये उनके भाई विभीषण ने राम को बताया और वही ravan की युद्ध में आखिरी हार थी। छठा और आखिरी सबक, आप चाहे कितने भी स्टैब्लिश क्यों ना हो, एक आम आदमी की शक्ति को कभी भी कम मत समझो। ravan ने भी आम आदमी और बंदर की शक्ति को पहचाना नहीं, जिससे आगे चलकर उनकी हार हुई। तो दोस्तों, इस dussehra आपके जीवन से दुख का अंधेरा दूर हो और आप सुखमय जीवन जिए, ऐसी मेरी शुभकामनाएं हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे Like, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।